Hey guys, welcome to study all. तो लद्दाख में हुए हिंसा को लगभग काफ़ी दिन हो चुके हैं। दुनिया भर के जो मेजर कंट्रीज है उन्होंने अपने बयान इस पर दिए हैं और सबने अपने अपने हिसाब से अपनी साइड चुनी है। किसी ने भारत को चुना है तो किसी ने चाइना को। पर हम डिटेल से जानकारी लेंगे। कुछ देश ऐसे हैं जो तटस्थ रहे हैं, जो किसी का पक्ष नहीं ले चुके हैं। हम सभी के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। किसने भारत का पक्ष बड़ा चढ़ा कर लिया है और भारत को पूरा समर्थन दिया है, और कौन से वो देश है जो चाइना के साथ है, और कौन से ऐसे देश है जिन्होंने अपने आप को इस मामले से दूर रखा है। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि गलवान वैली की हिंसा पंद्रह तारीख को हुई थी। उसके बाद लगातार दो तीन दिनों तक तो पहले तो सब कंट्री ने शांति रखी, किसी ने कुछ बात नहीं की, लेकिन धीरे धीरे सबके रिएक्शन आने लगे। सबसे पहले रिएक्शन आया अमेरिका का। अमेरिका के विदेश मंत्री माइक पोम्पियो उसकी तरफ से आया है। उन्होंने एक ट्वीट किया है और जिसमें उन्होंने कहा है कि हम भारतीय सोल्जर को कभी नहीं भूलेंगे और सबसे ज़्यादा सपोर्ट भारत को अमेरिका से आया है। उन्होंने अपने ट्वीट में आगे कहा, हम भारतीय सैनिकों को कभी नहीं भूलेंगे और उन्होंने बड़ी बहादुरी से जंग लड़ी और हम इस मामले को क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं। इसके बाद जो भारत में अमेरिका के फॉरेन मिनिस्टर है उन्होंने भी रिट्वीट किया और ये कहा कि हम भारत के सैनिक का बलिदान पर उनके परिवार के साथ है। और इस न्यूज़ को नोटिस किया ग्लोबल टाइम्स, जो कि चाइना का माउथपीस है, और इसमें भी इस न्यूज़ को लेकर अमेरिका को क्रिटिसाइज किया कि वो भारत के मामले में बोल रहा है। अगला रिएक्शन ब्रिटेन से आया है, जो कि इस मामले में एनसिस लगा, यानी कि वो इस मामले से दूर दूर लग रहे थे। उन्होंने भारत को वार्न भी किया कि वो चाइना से सावधान रहे और उन्होंने कहा कि दोनों पक्ष बैठकर बातचीत से मामले को सुलझाए। और बात करें अमेरिका और ब्रिटेन की मीडिया की, तो वो प्रो इंडिया है और उधर जो आर्टिकल छप रहे हैं वो भी प्रो इंडिया है, यानी कि वो इंडिया इंडिया के सपोर्ट में है। बात करते हैं रूस की। रूस इस मामले में थोड़ा पीछे हटता दिखाई दे रहा है, लेकिन यह भारत के लिए राहत की खबर है। रूस ने किसी का पक्ष नहीं लिया है फिलहाल तक तो, और ये कहा है कि मामले को बैठकर सुलझाया जाए। भारत के लिए ये बड़ी जीत है, इसलिए क्योंकि भारत को लग रहा था कि अगर ऐसा कॉन्फ्लिक्ट होता है तो कहीं रशिया चाइना का पक्ष ना ले, क्योंकि रशिया और चाइना के संबंध भारत और रशिया से काफ़ी बढ़ चुके हैं, क्योंकि व्यापार के मामले में भी रूस और चाइना के रिश्ते काफ़ी ज़्यादा बड़े हो है। दोनों देश के बीच में लगभग 110 अरब डॉलर का सालाना व्यापार होता है, जबकि भारत और रूस के बीच में मुश्किल से 70 से 80 डॉलर का सालाना व्यापार होता है। और शी जिनपिंग और पुतिन की जोड़ी भी बेहतर माना जाता है।
अब बात करते हैं जापान के बारे में। हमें लगता था कि जापान सबसे पहले रिएक्शन देगा, लेकिन जापान का रिएक्शन लेट आया, पर वो बहुत दुरुस्त आया और उन्होंने खुलकर भारत का समर्थन किया और उन्होंने कहा कि हम भारत के सोल्जर के साथ हैं और उनके परिवार के साथ हैं। उसी तरह फ्रांस ने भी भारत का काफ़ी हद तक समर्थन किया है, जैसे कि उधर की मीडिया है वो टॉप लीडर है जो कि भारत के साथ खड़े होने की बता रहे थे। लेकिन भारत को जो सबसे ज़्यादा और तगड़ा समर्थन मिला है वो अमेरिका के तरफ से मिला है। अमेरिका के जो और भी लीडर है उन्होंने अपने सांसद के भवन में और सांसद में जब न्यूज़ रिपोर्टर से बातचीत की तो उन्होंने बताया कि कैसे चाइना एग्रेसिव पॉलिसी अपना रहा है भारत की ज़मीन हथियाने के लिए और वो किस तरह भारत को उकसा रहे हैं। यानी कि पश्चिमी मीडिया से कोई इशू नहीं है, इधर से बहुत अच्छा समर्थन भारत को मिला है। और एक काफ़ी हैरान करने वाली बात है कि तुर्की मीडिया है जैसे कि टीआरटी, उन्होंने भी काफ़ी हद तक भारत का समर्थन किया है, बल्कि और भारत वो तो भारत के अगेंस्ट प्रोपेगेंडा फैलाते रहते हैं। लेकिन इस बार मामला पाकिस्तान के साथ नहीं था, इस बार मामला चाइना के साथ था और चाइना और तुर्की के रिलेशन इतने भी अच्छे नहीं है और उधर के उगर मुसलमानी मुसलमानों की वजह से तुर्की चाइना के अपोजिट में है और उन्होंने हल्की प्रो इंडियन रिपोर्टिंग की है। और इसके अलावा ताइवान और ऑस्ट्रेलिया का भारत को जमकर समर्थन मिला। दोनों देश खुलकर बाकी भारत के समर्थन में आए। बात करते हैं चाइना को किस देश से समर्थन मिला। चीन के समर्थकों की लिस्ट बहुत लंबी है जो कि पाकिस्तान से शुरू होती है और पाकिस्तान पर ही ख़त्म होती है, क्योंकि पाकिस्तान एकमात्र देश है जिन्होंने चीन को समर्थन दिया है। और पाकिस्तान ने कहा है कि भारत एक आक्रामक देश है और उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी की वजह से ये कॉम्प्लेक्स हो रहे हैं। तो इस पर आपकी क्या राय है? क्या ये लिस्ट जो मैंने बनाई है वो क्या आपको सच लग रही है या आप इसे एग्री कर रहे हैं? तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए।